हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Rajeev Awasthi, study math with Rajeev sir में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा मैथ का टॉपिक है वो है क्रमचय। इसका मतलब होता है permutation. इसको इंग्लिश में हम लोग permutation भी बोलते हैं। और जिससे हम इसका अर्थ निकालना है तो सबसे पहले हम शब्द पर ही गौर करते हैं। आपका जो शब्द लिखा हुआ है इसको हम अगर हम संधि विच्छेद करते हैं तो उसमें एक शब्द आपका बनता है क्रम और दूसरा शब्द बनता है आपका चय, यानी कि क्रमों का चयन करना, यानी कि किसी दी गई वस्तुओं में से सभी वस्तुओं को लेकर या उनमें से कुछ वस्तुओं को लेकर के विभिन्न क्रमों का चयन करना होता है तो वो क्रमचय कहलाता है। जैसे आपके पास तीन वस्तुएँ हैं, ए, बी और सी। इनमें से आपको कोई सी दो वस्तुएँ लेकर के विभिन्न क्रम का चयन करना है। तो जैसे आपको ये दो बॉक्स दिए गए हैं, इन दो बॉक्सों में आप क्या कर सकते हैं, पहले बॉक्स में तीन में से कोई से भी अक्षर को लिख सकते हैं, यानी कि ये आपका तीन प्रकार से भरा जा सकता है। अब आपने पहला बॉक्स भर लिया, एक स्थान आपका इसमें फिल हो गया। अब आपके पास बचे दो विभिन्न, तो दूसरा स्थान आपका दो विभिन्न वस्तुओं से भरा जा सकता है। और कुल मिलाकर के ये अगर आपका टोटल कितने विन्यास बनेंगे, तीन का और दो का आप गुणा कर देते हैं तो आपका छः स्थान बनते हैं। अब हम देखिए इनको आपको प्रैक्टिकल के रूप में भी करके दिखा सकते हैं। जैसे आपको पहला स्थान है वो ए, बी और सी, इन दोनों से तीनों अक्षरों से भर सकते हैं। जैसे हमने एक पहला स्थान ए से भर दिया तो हमारा दूसरा स्थान बी आ सकता है, दूसरे स्थान पे सी आ सकता है। अब हमने जैसे पहले स्थान को बी से भर दिया तो हमारे दूसरे स्थान पर ए आ सकता है और दूसरे स्थान पर सी आ सकता है। इसी प्रकार अगर हमने दूसरे पहले स्थान पर सी को भर दिया तो दूसरे स्थान पर या तो आपका ए आ सकता है या दूसरे स्थान पर आपका बी आ सकता है। और ये कितने क्रम आपके बनते हैं, ये आपके छः क्रम बनते हैं। और इनको आपको तरीका हमने निकालने का बता दिया कि सिंपल सा। इसी तरह से तीन में तो दो आपका हो गया। अब इसी प्रकार अगर हम इसको और थोड़ा जटिल बनाते जाएं तो हम देखते हैं अगर हमारे पास चार विभिन्न वस्तुएं हैं ए, बी, सी और डी, तो हम चार विभिन्न वस्तुओं को चारों को ही लेकर के कितने क्रम बना सकते हैं, इसका हम ज़रा प्रैक्टिकल करते हैं। तो जैसे हमारे पास चार स्थान हैं तो पहले स्थान को हम चार प्रकार से पूरा कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास चार आर्टिकल हैं। अब जो दूसरा स्थान है हमारा इसका, इसमें हमारे चार में से एक आर्टिकल हमारा कम हो गया। अब हम क्या करेंगे, तीन प्रकार से इस स्थान को भर सकते हैं। और अब आपका रह गया दूसरा स्थान, यहाँ पर भी दो वस्तुएं रह गई और अंत में आपके पास एक ही वस्तु रहती है। अब हम इसका परिणाम अगर निकालना चाहते हैं तो हम चार तीन दो एक का गुणा करते हैं।
चार तीन बारह दूनी चौबीस और एक चौबीस एकम चौबीस। तो इसका जो आया आपका चौबीस आया, यानी हम चार वस्तुओं में से चारों को लेकर के चौबीस विन्यास बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर एक विशेष बात देखते हैं कि यहाँ पर <clears throat> पहले भी हमें एक विशेष चीज़ देखने को मिली, नोटिस नहीं किया, चलो हम अब हम यहाँ पर नोटिस करते हैं। जैसे तीन में से दो वस्तुएँ लेनी थी हमें तो तीन गुणा दो आया। चार में से चार वस्तुएँ लेनी थी हमें तो चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। अगर हम तीन में से तीन वस्तुएँ लेते हैं तो यहाँ पर भी एक आ जाएगा, क्योंकि अंत में एक ही वस्तु हमारे पास बचती है। तो इस प्रकार का एक गुणनखंड देखने को मिलता है। गुणन, इसको हम बोलते हैं क्रम गुणन। क्या बोलते हैं हम इसको? क्रम गुणन। इन क्रमचय में और इसका एक दूसरा पार्ट आता है संचय। क्रमचय में और संचय में हमें एक चीज़ देखने को मिलती है क्रम गुणन। जैसे अब हम इसको सांकेतिक रूप में भी लिख सकते हैं, तो सांकेतिक रूप में लिखने का तरीका हमारा होता है, या तो हम जैसे ये चार लिखा हुआ है इसके आगे हम डैश लगा सकते हैं, या फिर हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं फैक्टोरियल फोर, और इसको हम क्रमागुणित फोर बोलते हैं या फैक्टोरियल फोर बोल सकते हैं, फैक्टोरियल फोर या क्रमागुणित चार। ये सबसे इम्पोर्टेंट है इस चैप्टर की बात, वो आपको अच्छे से समझनी चाहिए। अगर आपके पास क्रमागुणित चार लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या होगा, आप ये भी बता सकते हैं। जैसे आपके पास लिखा हुआ है क्रमागुणित चार, इसका मतलब हुआ चार के सभी क्रमों का गुणन, चार तीन दो एक। क्रमागुणित पाँच लिख दिया हमने आपको, तो इसका मतलब हुआ पाँच तक के सभी क्रमों, सॉरी यहाँ चार होगा, यहाँ पर पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। एक प्रश्न भी है हमारे पास, उसमें ये कहा गया है कि हमें फैक्टोरियल पाँच का मान ज्ञात कीजिए। अब हम इसको सांकेतिक भाषा में अगर हम लिखना चाहते हैं, अगर हम इसको फैक्टोरियल एन लिखना चाहते हैं, जिस तरह से आप देख रहे हैं फैक्टोरियल पाँच लिखा हुआ था, इसका मतलब हमारे सामने क्या था, पाँच, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, यानी कि इसका जो क्रम था वो छोटा होता चला गया। ऐसे ही अगर हम इसको सांकेतिक भाषा में अगर लिखने का प्रयास करते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं पहले पॉइंट पर हमने एन लिख दिया गुणा, देखिए क्रम में संख्या कम होती चली जाती है, इसको भी हमें कम करना है तो यहाँ पे आपका हो जाएगा एन माइनस वन। इसी प्रकार इसको हम और छोटा करेंगे तो क्या होगा लास्ट में एन माइनस टू, जगह ना होने की वजह से मैं यहीं पर लिख दे रहा हूँ डॉट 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 इसी प्रकार, और अंत में आपकी वही एक दो तीन अंतिम संख्याएँ आएंगी थ्री टू वन।
ये रहा आपका संकेतिक मान। जैसे आपको फैक्टोरियल टेन लिखना है तो आपको फैक्टोरियल टेन का मतलब आपका हुआ ten into nine into eight और यहाँ पर आप इसको सेवन लिख सकते हैं। कुछ कैलकुलेशन हमें इन्हीं प्रश्नों पर करने को मिलेंगी। वो देखिए कैलकुलेशन किस तरह से हैं। जैसे आपके सामने लिखा हुआ है find the value of factorial ten upon factorial seven. अब आप क्या करेंगे, इसको आपको सरल करना है। फैक्टोरियल टेन को आप लिख सकते हैं ten into nine into eight into factorial seven, और ये आपको फैक्टोरियल सेवन नीचे लिखा हुआ है। समान संख्याओं से समान संख्याएँ आपकी कट जाएंगी और आपके पास ten into nine into eight बचेगा। फ़िलहाल हमें इसको समझाना था इसलिए हम इसका गुणन नहीं कर रहे हैं, आपको केवल इसका मतलब ही बताना था। जैसे एक प्रश्न और भी है हमारे पास, उस प्रश्न को आप देखेंगे तो किस तरह से आपको समझ में आ जाएगा। कह रहे हैं find the value of k, k का मान ज्ञात कीजिए यदि हम्म, लिखा हुआ है factorial fifteen is equal to k into factorial thirteen. देखिए अगर हम यहाँ पर फिफ्टीन लिखे हुए हैं तो फिफ्टीन को हम लिख सकते हैं फिफ्टीन, फैक्टोरियल से इसको बाहर निकाल दिया हमने, फोर्टीन और थर्टीन को हमने फैक्टोरियल में लिखा रहने दिया, is equal to k into factorial thirteen. अब आप इसमें यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, आपको के की वैल्यू निकालनी है तो then k is equal to आपके पास आ जाएगा fifteen into fourteen into factorial thirteen और अपॉन ये वाला फैक्टोरियल थर्टीन से डिवाइड हो जाएगा। ये आपकी इक्वल वैल्यूज़ हैं, ये आपकी कैंसिल हो गई और आपके पास बचा k is equal to fifteen into fourteen. ये रहा आपका मान। दोस्तों <clears throat> अब हम ये तो हमें फैक्टोरियल का हमें मान ज्ञात करना था, इसको क्रम गुणित कैसे होता है ये हमने अब समझ लिया। अब हम जो है permutation पर आते हैं। permutation इसको आप पी से एन पी आर यानी कि एन वस्तुओं में से आर वस्तुओं को लेकर बने क्रमचयों के विन्यास की संख्या आपको ज्ञात करनी है। इसके लिए हमारे पास एक फार्मूला है factorial n upon factorial n minus r. इसको संक्षिप्त में आप इसको एक और तरीके से भी लिख सकते हैं, factorial n is equal to होता है, अगर हम इसको सॉल्व करते हैं डीपली, ये <clears throat> एन एन माइनस One dot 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 N minus, sorry यहाँ पे आ नहीं पा रहा है, मैं इसको लिखने की भी कोशिश करता हूँ। N minus factorial N minus R plus one, यहाँ तक आपका मान आएगा। तो आपके पी एन पी आर के दो मान आपके हो गए। आप मोस्टली किसी भी मान का उपयोग कर सकते हैं। चलिए हम कुछ प्रश्न आपको यहाँ पर हल करा रहे हैं, देखते हैं उनको। Find the value of six P four. एक सॉल्यूशन करना है हमें फर्स्ट पार्ट का। क्या है इसमें लिखा हुआ है सिक्स पी फोर, इसका आपको मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा factorial six upon factorial six minus four. अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहीं पर मैं इसको सॉल्व किए दे रहा हूँ आपके सामने ही। क्या होगा आपका फैक्टोरियल सिक्स, अगर आप इसको फैक्टोरियल सिक्स को आप लिख सकते हैं six into five into four, क्रमागुणित है ना, समझ चुका है आप चीज़ जान चुके हैं। छः पाँच चार तीन दो और एक, क्योंकि पहला क्वेश्चन है थोड़ा आपको डीपली समझाना पड़ेगा। छः से चार माइनस किए, यहाँ पर कितने बचेंगे दो, तो फैक्टोरियल दो का मतलब होगा दो गुणा एक, तो आपका ये दो गुणा एक और दो गुणा एक आपका कैंसिल हो गया। आप इसका गुणा कर दीजिए, सिक्स फाइव जा छः पंजे तीस, सिक्स फाइव जा थर्टी और थर्टी ट्वेल्व थ्री जा थ्री हंड्रेड सिक्सटी, तो ये आपका मान निकल के आ गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी, यानी six P four. Six P four का मान आपका निकल के आ गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। इसी में से तीन प्रश्न दिए गए हैं। दूसरा प्रश्न है टेन पी सेवन और नेक्स्ट है टेन पी फोर। तो हम यहीं पे आपको अगला प्रश्न दिखा देते हैं। लिखा हुआ है टेन पी सेवन, सॉल्व कीजिए। आपका फार्मूला क्या था, N P R factorial N, यानी कि factorial ten upon factorial ten minus seven. ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया। सॉल्व करते हैं हम। आप यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, टेन nine eight seven six और क्या मिलेगा, चलिए थोड़ा सा स्पेस बना लेते हैं इसके लिए हम, हम्म, फाइव फोर और फैक्टोरियल थ्री। यहाँ पर आपका से टेन में सेवन माइनस किया आपने तो फैक्टोरियल थ्री आ जाएगा यहाँ पर भी, और फैक्टोरियल थ्री से फैक्टोरियल थ्री आपका हो जाएगा कैंसिल। अब ये जो संख्या बचेगी इसका आपको गुणन करके बताना है और यही इसका आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसको भी आप देख सकते हैं, टेन पी फोर। चलिए हम इसको टेन पी फोर को भी सॉल्व कर देते हैं आपके सामने। Ten P four that is equal to हो जाएगा आपका ten P four factorial ten upon factorial ten minus four. Solve किया आपने तो टेन में से फोर आपका कितना हुआ, सिक्स हुआ यहाँ पर, तो इसको आप लिख सकते हैं फैक्टोरियल सिक्स। और इधर जो है आप सिक्स डिजिट यानी कि आप टेन को अलग कर सकते हैं टेन से, टेन थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, टेन नाइन एट सेवन और फैक्टोरियल सिक्स, वही शॉर्ट में लिख दिया हमने। फैक्टोरियल सिक्स से फैक्टोरियल सिक्स कट जाएगा आपका, और आपको जो रिक्वायर्ड आंसर है वो टेन नाइन एट और सेवन, इन सब का मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिल जाएगा। क्योंकि हम आपको यहाँ पर प्रोसीजर समझा रहे हैं, ना कि हम आपको यहाँ पर क्वेश्चन आपको लगाना बताया हमने। अब आपका जो आंसर है वो इनका सबका मल्टीप्लाई करने के बाद आ सकता है। चलिए कुछ नए तरह के क्वेश्चन मैं आपको कराऊं, इनमें से आपको एक नया क्वेश्चन मैं दिखा रहा हूँ। कंपटीशन है, कंपटीशन में किसी भी तरह से एग्जाम आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अभी भी इसमें बहुत आप कुछ बाकी बचा हुआ है और मैं आपको कुछ सिंपल क्वेश्चन स्टार्ट करना सिखा रहा हूँ। जैसे आपके सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है ten P R twelve P R is equal to one thousand three hundred twenty, find the value of R. इस क्वेश्चन में जो रिक्वायरमेंट है फाइंड आर, आर का मान आपको ज्ञात करना है। अब ये आर का मान आप कैसे निकालेंगे, चलिए हम यहाँ पे आपको स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो प्रोसीजर है हम उसी को फॉलो करते हैं। टेन ट्वेल्व पी आर, यहाँ पे आपका हो जाएगा फैक्टोरियल ट्वेल्व अपॉन Factorial twelve minus are. और ये जो आपका लिखा हुआ है one thousand three hundred twenty, अब ये रहा आपका स्टेटमेंट और इसी स्टेटमेंट से हमको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, ये जो सांकेतिक है उसको अज्ञात में लेकर के एक पक्ष में ले लेते हैं और ये आपका हो जाएगा twelve minus R. Nothing to be worried. Next one three two zero और अपॉन आपका क्या होगा, कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंथी रहेगी इसकी, डोंट वरी, इसके कोई भी आपको समस्या नहीं आने वाली। अब आप ट्वेल्व को यहाँ से लिख लीजिए, तो आपका जो ट्वेल्व है वो आपका हो जाएगा twelve into eleven into ten into nine into eight into factorial seven. अभी थोड़े से ही मान निकालिए आप, क्यों थोड़े से मान निकालने से क्या होता है कि थोड़े से मान आप निकालते हैं तो इनको कैंसिल कर सकते हैं। ट्वेल्व बन जा ट्वेल्व और ट्वेल्व बन जा ट्वेल्व और जीरो, इलेवन बन जा इलेवन, तो यहाँ टेन बचा, टेन से आपका टेन कैंसिल हो गया। अब आपके सामने क्या निकल के आ रहा है यहाँ पर, ट्वेल्व सही है, ठीक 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 है, हाँ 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 हम्म हम्म सही है, बिल्कुल ठीक है। थोड़ा सा हम रॉन्ग लिख गए हैं, वो हमारा रॉन्ग ये है लिखने का, इसमें हम थोड़ा क्रम चेंज कर गए हैं, वो थोड़ी बाई मिस्टेक्स हो गया है। तो ये जो ट्वेल्व माइनस आर है यहाँ दिस इज इक्वल टू हो जाएगा nine into eight into factorial seven, या इसको आप लिख सकते हैं फैक्टोरियल नाइन। ये जो आपका निकल के आ रहा है twelve minus R is equal to, sorry twelve minus R is equal to factorial nine. दोनों साइड का फैक्टोरियल्स ख़त्म कर देते हैं तो हमारे पास बचेगा twelve minus R is equal to nine, और यहाँ से आप आर की वैल्यू निकाल सकते हैं, आर का ट्रांसफ़र ट्रांसपोज कर देते हैं तो twelve minus nine that is equal to आपका थ्री। तो ये अपने तरह का पहला क्वेश्चन था, इसमें आपको सिंपल सी ही दिया था, थोड़ा सा डिफिकल्ट पूछने की कोशिश की गई थी और बाई मिस्टेक हमारी जो हुई है वो यहाँ पर ये हुई है कि हमें ये यहाँ पर, सॉरी मैं इसको इस तरह से कैंसिल कर देता हूँ, और ये जो फैक्टोरियल ट्वेल्व है ये तो आपका ऊपर आएगा और वन थ्री टू ज़ीरो One three two zero, ये आपका आंसर यहाँ पर सॉल्यूशन आएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपके पास फैक्टोरियल नाइन बचेगा। ये हमारी मिस्टेक हो गई थी। तो इसी तरह से <clears throat> अगर आपको थोड़ी समस्या आ रही हो तो मैं एक दो प्रश्न और भी इसमें आगे जोड़ सकता हूँ। जैसे कि एक प्रश्न लिखा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, N P three is equal to thirteen N plus one P three. तो यहाँ पर find the value of N, यहाँ पर मैं लिखे दे रहा हूँ साइड में फाइंड एन। इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ही अच्छा लगता है। क्या दिया गया है, <clears throat> N P three is equal to thirteen into N plus one P three. तो पहले हम जो पे पी फार्मूला है ना उसको हम एक्सप्रेशन बनाते हैं, उनका विस्तार करते हैं, एक्सपेंशन करते हैं। चलिए थोड़ा सा गैप बना लिया हमने यहाँ पर। N P three equal to हो जाएगा factorial N upon factorial N minus three. इधर आपका हो जाएगा thirteen into factorial N plus one upon factorial N plus one minus three. ये हमें इस तरह से आपको लिखना है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सिमिलरिटीज ढूंढनी होती है हमें यहाँ पर। इसके जो हम सॉल्व किया हमने तो फैक्टोरियल एन और ये आपका एन प्लस वन लिखा हुआ है। तो थोड़ा सा अगर आप समझ सकते हैं तो समझ लीजिएगा, आपको समझना है। Factorial N is equal to thirteen, जो एन प्लस वन लिखा हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं एन प्लस वन ब्रैकेट में, और ये आपका रह जाएगा फैक्टोरियल एन। नीचे आपका सॉल्व करेंगे आप इसको तो ये आपका हो जाएगा एन माइनस टू। देखिए एन माइनस थ्री बड़ा है या एन माइनस टू, ये भी आपको थोड़ा कंपेयर करके बताना है। यहाँ पर तो आपका लिखा हुआ है फैक्टोरियल एन माइनस थ्री और यहाँ पे आपका आ जाएगा फैक्टोरियल एन माइनस टू। तो आप बता सकते हैं कि इनमें एन माइनस थ्री बड़ा है या एन माइनस टू बड़ा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एन माइनस टू बड़ा हुआ हुआ है। अगर एन माइनस टू बड़ा है तो हम क्या करेंगे, एन माइनस टू को फिर से एक्सप्रेस कर सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में। दोबारा लिखना पड़ेगा हमें इस स्टेटमेंट को, factorial N upon factorial N minus three that is equal to thirteen, और यहाँ आपका हो गया एन प्लस वन और फैक्टोरियल एन, और यहाँ पर आपको आएगा एन माइनस टू और फैक्टोरियल एन माइनस थ्री। अब फैक्टोरियल एन माइनस थ्री से n minus three cancel, factorial n से फैक्टोरियल एन कैंसिल। अब आपके सामने यहाँ पर क्या बचेगा, n minus two is equal to thirteen n plus one. इसको आप सॉल्व करेंगे और आपको वैल्यू मिल जाएगी। अब आप फैक्टर वाला मेथड यूज करेंगे। यहाँ पर पहले आपने मल्टीप्लाई किया एन माइनस टू, ये आपका हो गया थर्टीन एन और प्लस थर्टीन, इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये एन ट्रांसफ़र कीजिएगा इधर थर्टीन और यहाँ पे माइनस हो जाएगा तो यहाँ पे आपका ट्वेल्व एन बचेगा और ये आपका माइनस में हो जाएगा थर्टीन, तो ये आपका थर्टीन माइनस में जाके टू हुआ, सॉरी ट्वेल्व एन और थर्टीन माइनस टू, तो दोनों ही माइनस को जाएंगे तो ये आपको हो जाएगा माइनस का fifteen. Then n is equal to आपका निकल के आएगा minus fifteen upon twelve. Okay, thank you. Please channel को देखते रहिएगा, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।